अस्सलाम वालेकुम शेख साहब, मेरा सवाल यह है कि जैसे मैं गोल्ड का चैन बनाया हूँ वाइफ के लिए और उस पर जो दिल आता है लॉकेट, उस पर ए एस लिखा हूँ, जो मेरा नाम है और मेरे वाइफ का नाम है, तो क्या वो नाम का चैन पहनना जायज़ है कि नहीं, ये उसके बताइएगा। अस्सलाम वालेकुम।
ये हमारे भाई हैं, इनका सवाल ये है कि इन्होंने कोई चैन बनाया है अपनी वाइफ के लिए, बीवी के लिए, और उस पर नाम लिख रखा है ए एस, यानी पहला हर्फ जिससे इनकी बीवी का नाम शुरू होता है और दूसरा हर्फ जिससे इनका नाम शुरू होता है। तो इसमें बज़ाहिर कोई ऐब की बात नहीं है। मुझे कोई quran की आयत या hadees नहीं याद आ रही है जिसकी रोशनी में मैं ये कह सकूं कि ये गलत है। और पहनने वगैरह के मामलात में, लिबास वगैरह के मामलात में असल ये है कि सब जायज़ होता है, इल्ला ये कि उसके हराम होने की कोई दलील हो। तो अगर किसी पे कोई लिख रहा है ऐसे ही, तो ज़्यादा से ज़्यादा ये होता है कि उसके ये थोड़ा सा जज्बात होते हैं मोहब्बत के, यही जज्बात होते हैं, इसी बना पर वो लिखता है या ऐसे ही शौक़ में लिखता है। लेकिन इसका कोई ऐसा माना मतलब नहीं होता, कोई इबादत से जुड़ा हुआ मसला नहीं, कोई तावीज़ नहीं है कि पहन रहा है कि ऐसा पहनने से कोई जो है बला नहीं आएगी, कोई भूत प्रेत नहीं आएगा, ऐसा कुछ नहीं है। इसलिए ये कर सकता है, कोई मसला नहीं। हाँ, बात आती है कि अगर कोई आदमी अपनी बीवी को मंगलसूत्र पहनाता है जिससे अकीदा जुड़ा होता है और एक मज़हबी कल्चर जुड़ा होता है, तो वहाँ पे ये मसला होता है। लेकिन ये एक ऐसे ही आम सी बात है, इसमें कोई हरज की बात नहीं है। लेकिन यहाँ पे ध्यान रहे कि हमें एक तो इस बात का भी ख्याल रखना चाहिए कि कोई मज़हब से जुड़ी हुई चीज़ ना हो जो हम पहना रहे हों, जैसे ये मंगलसूत्र का मामला है, या फिर ये कि हम इस तरह का कोई मतलब कुफ़ार की कॉपी ना कर रहे हों, जो हमारे मुआशरे के फ़ासिक़ और फ़ाजिर लोग हैं तो उनकी कॉपी ना हो रही हो। वो अगर ऐसा कोई तरीका अपना रहे हैं तो हमें क्या है, उनसे नफ़रत ज़ाहिर करना चाहिए, उनके शिआर को नहीं अपनाना चाहिए। वो जायज़ नाजायज़ एक अलग चीज़ है, लेकिन अगर एक चीज़ जो असलन जायज़ भी हो लेकिन जो है मुआशरे के अवबाश लोगों का शिआर बन चुका हो, उनकी ख़ास निशानी बन चुकी हो, तो फिर वो चीज़ आपको नहीं अपनानी चाहिए। इससे उनको हौसला मिलता है और उनके जो बुराइयां हैं उनको फ़रोग़ मिलता है। ऐसे ही कपड़े का ऐसा मसला है कि कपड़ा जायज़ है, किसी भी कलर का आप पहन सकते हैं, लेकिन कहीं पर किसी ख़ास कलर का कपड़ा किसी ख़ास गिरोह की नुमाइंदगी करता है, उनका शिआर बना हुआ है, तो हमें उससे इज्तिनाब करना चाहिए। तो इन चीज़ों का ख्याल रखें तो ये चीज़ असलन जो है दुरुस्त है, कोई हरज की बात नहीं, इल्ला कि वो कुछ चीज़ें आ जाएं जिनकी तरफ मैंने आपको इशारा किया है। उम्मीद है कि आपको जवाब मिल गया।
ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें। iPlus TV को जरूर डोनेट करें।